Hello friends, welcome back to my YouTube channel. So friends, finally आपके लिए एक और वीडियो लेकर आ गया हूं। तो आज हम बात करेंगे Moto G31 और Realme 8i का। आज हम comparison करेंगे कौन सा स्मार्टफोन आपको परचेज़ करना चाहिए, कौन सा स्मार्टफोन आपको नहीं लेना चाहिए। तो दोनों ही स्मार्टफोन का आज हम डिटेल में जो है comparison करेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपको जो है बता दूं कि प्राइसिंग की बात करते हैं तो हम मोटो की जो है आप देख सकते हो Moto G31 की प्राइसिंग की, तो वो आपको थर्टीन थाउजेंड का मिल जाएगा। Realme 8i आपको फोर्टीन थाउजेंड का मिल जाएगा। यहाँ पे एक हज़ार का डिफरेंस है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे दोनों की डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी की। तो डिज़ाइन दोनों का काफ़ी अच्छा है। डिज़ाइन आप जो है आपके ऊपर देख छोड़ देता हूँ कि आपको देखने में कौन सा जो है स्मार्टफोन का डिज़ाइन अच्छा लगता है। उसके लिए आप कमेंट सेक्शन में हमें बताइए कि दोनों स्मार्टफोन में कौन सी जो है किसका आपको डिज़ाइन वगैरह अच्छा लगता है। बात करते हैं अगर हम जो है comparison करते हैं पोर्ट्स एंड बटन्स के बारे में, तो आपको Moto G31 में नीचे की तरफ speaker grill, type C charging port और माइक्रोफोन, राइट साइड में आपको जो है मिल जाएगा लॉक का बटन और वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाएंगे और एक आपको जो है डेडिकेटेड जो है बटन मिल जाएगा। गूगल असिस्टेंट का बटन आपको यहाँ देखने को मिल जाएगा। ऊपर की साइड आपको जो है सेकेंडरी जो है माइक्रोफोन और जो है आपको 3.5 पॉइंट फाइव एम एम का जो है जैक मिल जाएगा। लेफ्ट साइड में आपको जो है सिम ट्रे मिल जाएगी। सिम ट्रे की बात करते हैं तो आपको यहाँ पे हाइब्रिड स्लॉट सिस्टम देखने को मिल जाएगा। या तो आप जो है एक सिम एक मेमोरी कार्ड या आपको दो सिम लगा सकते हो। बैक साइड में आपको जो है फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं Realme 8i की, तो नीचे की तरफ आपको स्पीकर मिल जाएगा, type C charging port, microphone, three point five M M jack. Right side में आपको जो है फिंगरप्रिंट और लॉक बटन यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा। ऊपर की तरफ आपको जो है क्लीन पूरा देखने को मिलेगा। लेफ्ट साइड में आपको वॉल्यूम रॉकर्स मिल जाएंगे और आपको यहाँ पे जो है ट्रिपल कार्ड स्लॉट सिस्टम देखने को मिल जाएगा। दो सिम एक मेमोरी कार्ड आप इसमें Realme 8i में यूज़ कर सकते हो। इन हैंड फील की अगर बात करते हैं तो Realme 8i थोड़ा सा आपको जो है कॉम्पैक्ट नहीं फील करेगा। Moto G31 में आपको थोड़ा सा कॉम्पैक्ट फील आपको देखने को मिल जाएगा। बैक साइड की अगर बात कर लेते हैं तो बैक साइड में Moto G31 में आपको जो है टेक्सचर्ड लुक देखने को मिल जाएगा। Realme 8i में आपको जो है ग्लॉसी फिनिश देखने को मिल जाएगा, जिसमें आपको जो है फिंगरप्रिंट के जो है आपको निशान देखने को ईजिली देखने को मिल जाएंगे। तो इसका जो है प्लस पॉइंट आपको Moto G31 को मिलता है। उसमें आपको जो है टेक्सचर्ड बैक की वजह से आपको जो है फिंगरप्रिंट के निशान वगैरह स्क्रैचेस वगैरह जल्दी जो है देखने को नहीं मिलेगा। कमेंट सेक्शन में हमें कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा कि जो है दोनों ही स्मार्टफोन में आपको किसका जो है डिज़ाइन वगैरह लुक वगैरह आपको जो है पसंद आया। इसके बाद हम बात करेंगे फ्रेंड्स डिस्प्ले की। तो डिस्प्ले में आप जो है देख सकते हो यहाँ पे दोनों ही जो है मैंने आपको सैंपल यहाँ पे दिखा दिया। तो बात कर लेते हैं Moto G31 की जो है डिस्प्ले के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो है 6.4 इंच की Amoled डिस्प्ले देखने को मिल जाएगी। वहीं पर Realme 8i में आपको जो है IPS LCD panel देखने को मिल जाएगा। सो यहाँ पे प्लस पॉइंट आपको जो है क्लियरली पता है कि आपको Moto G31 में मिलेगा, क्योंकि उसमें जो है Amoled डिस्प्ले लगी है।
बट फ्रेंड्स आपको बता दूं कि Moto G31 में Amoled डिस्प्ले के साथ आपको 60hz का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। वहीं पर रियल एट Realme 8i में आपको जो है 120hz का रिफ्रेश रेट देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी स्मूथ वहाँ पे जो है आपको एक्सपीरियंस देगा। तो यहाँ पे जो है स्मूथ के स्मूथनेस की अगर हम बात करते हैं तो Realme 8i में आपको ज़्यादा बेटर देखने को मिल जाएगा। डे लाइट में आपको जो है Moto G31 में काफ़ी ज़्यादा विजिबिलिटी देखने को मिल जाएगी, क्योंकि उसमें जो है Amoled डिस्प्ले मिलती है आपको। साथ ही साथ Amoled डिस्प्ले से आपको जो है उसमें डीप ब्लैक्स आपको जो है Moto G30 में ज़्यादा से ज़्यादा देखने को मिल जाएगा। कोई वीडियोज़ वगैरह आप देखोगे ब्राइटनेस वगैरह काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको देखने को मिल जाएगी। सिक्योरिटी की अगर हम बात करते हैं तो आपको जो है दोनों ही स्मार्टफोन में फेस लॉक और जो है फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। Moto G31 में आपको जो है बैक साइड में फिंगरप्रिंट देखने को मिल जाएगा और अगर आपको Realme 8i में साइड माउंटेड आपको फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिल जाएगा। दोनों ही स्मार्टफोन सेम स्पीड आपको देखने को मिलेगी, फेस लॉक और फिंगरप्रिंट जो है टेस्ट देखने को सेम स्पीड में पे देखने को मिल जाएगा। बात करते हैं अगर प्रोसेसर के बारे में तो Moto G31 में आपको MediaTek Helio G85 processor देखने को मिल जाता है। वहीं पर Realme 8i में MediaTek Helio G96 देखने को मिल जाएगा। आप देख सकते हो यहाँ पे सेटिंग स्मूथ में आपको अल्ट्रा देखने को मिल जाएगा, बैलेंस में आपको अल्ट्रा, एच डी पे आपको हाई देखने को मिल जाएगा Moto G31 में। Realme 8i में आपको इस ग्राफिक्स देख लेते हो, सेटिंग आप मैक्स हाई आप जो है बैलेंस पे आपको अल्ट्रा देखने को मिल जाएगा और एच डी पे आपको हाई देखने को मैक्स सेटिंग यहाँ देखने को मिल जाएगा। दोनों ही स्मार्टफोन में आपको जो है गेमिंग वगैरह ज़्यादा अच्छे देखने को मिल जाएगी। स्मूथनेस की बात करते हैं तो आपको जो है Moto G31 में जो है काफ़ी ज़्यादा स्मूथ देखने को मिल जाएगा। Realme 8i में मुझे लैग वगैरह बहुत ज़्यादा देखने को नहीं मिला in comparison to Moto G31 में। तो यहाँ पे गेमिंग का जो है अगर परफॉर्मेंस की अगर टोटल ओवरऑल बात करते हैं तो यहाँ पे Realme 8i आपको अच्छा दे देगा, Moto G31 से बेहतर निकाल के यहाँ पे गेमिंग की बात करते हैं तो। Day to life day to daily life में जो है आपको दोनों ही स्मार्टफोन काफ़ी ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देखने को मिल जाएगी। Moto G31 में अगर आपको मैं बता देता हूँ यूआई के बारे में तो यहाँ पे आपको जो है Moto G31 में स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिल जाता है, जो कि ज़्यादा बेहतर होता है Realme 8i Realme UI से 2.0 से ज़्यादा बेहतर आपको इसमें मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपको स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिल जाएगा, वहाँ पे ब्लोट वगैरह आपको जो है एड्स वगैरह देखने को नहीं मिलेगी। बात करते हैं दोनों स्मार्टफोन के कैमरा comparison के बारे में तो मोटो में आपको 50 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है, 8 मेगापिक्सल, 2 मेगापिक्सल। वहीं पे Realme 8i में आपको जो है 50 प्लस टू प्लस टू देखने को मिल जाएगा। अगर आपको नेचुरल फ़ोटोज़ वगैरह देखने को जो है ज़्यादा अच्छा लगता है तो आप मोटो पे जो है स्विच कर सकते हो, मोटो आप परचेज़ कर सकते हो। बट अगर आपको जो है बूस्टेड वगैरह फ़ोटोज़ अगर चाहिए तो आप Realme 8i पर जा सकते हो। मैं कुछ सैम्पल फ़ोटोज़ आपको जो है स्क्रीन पे दिखा देता हूँ।
Moto G31 में आपको जो है नेचुरल फ़ोटो देखने को मिल जाएगी, Realme 8i में आपको बूस्टेड फ़ोटोज़ देखने को मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर हम बात कर लेते हैं फ्रंट कैमरा की, सेल्फी कैमरा की, तो मोटो में आपको 13 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल जाता है। वहीं पे Realme 8i में आपको 16 मेगापिक्सल का कैमरा देखने को मिल जाता है। दोनों ही स्मार्टफोन में आपको 5000 की बैटरी देखने को मिल जाएगी, बट चार्जर आपको जो है Realme 8i में जो है 18 वाट का मिलेगा, वहीं पे Moto G31 में आपको 20 वाट का चार्जर देखने को मिल जाएगा। चार्जिंग टेस्ट की वीडियो मेरे चैनल पे आपको देखने को मिल जाएगी, आप वहाँ पे चैनल पे मेरे देख सकते हो। बात करते हैं बैटरी कंजम्पशन की, तो बैटरी कंजम्पशन आपको यहाँ पे जो है Moto G31 में कम देखने को मिले, क्योंकि वहाँ पे आपको स्टॉक एंड्रॉयड देखने को मिल जाता है, वो जो कि ज़्यादा आपको क्लियर यूआई देता है। वहीं पे Realme 8i में आपको बैटरी कंजम्पशन थोड़ा सा कम देखने को नहीं मिलेगी। Battery day to day life के लिए दोनों ही स्मार्टफोन में काफ़ी ज़्यादा बेहतर है, उसमें आपको कोई इशू नहीं आएगा अगर आप नॉर्मल यूज़र है। गेमिंग की अगर बात करते हैं तो गेमिंग में आपको इशू देखने को मिल जाएगा अगर आप जो है गेमिंग ज़्यादा करते हो दोनों ही स्मार्टफोन में। सो फ्रेंड, फाइनल हम अब आते हैं यहाँ पे आपको कौन सा स्मार्टफोन परचेज़ करना चाहिए। Moto G31 में आपको जो है Amoled display, clear UI, stock Android आपको देखने को मिलेगा, no ads, no bloatware, security ThinkShield, आपको 20 वाट का चार्जर ये आपको देखने को मिल जाएगा। वहीं पे आपको जो है Realme 8i में आपको जो है LCD panel देखने को मिलता है, 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश के साथ मिल जाएगा, और आपको वहाँ पे जो है गेमिंग वगैरह भी ज़्यादा अच्छी मिलेगी Moto G31 के हिसाब से। प्राइसिंग की अगर बात करते हैं तो मोटो आपको जो है 13,000 में मिलेगा और Realme 8i आपको 1000 प्लस करके मिल जाएगा वहाँ पे 14,000 का। तो यहाँ पे अगर आपको जो है देखना है इसमें कौन सा आपको क्या चीज़ आपको क्या आपको प्रेफरेंस है, उस हिसाब से आप यहाँ पे मोबाइल पे स्मार्टफोन पे परचेज़ कर सकते हो। फ्रेंड्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करिए, वीडियो को शेयर करिए, और अगर आपने चैनल पर सब्सक्राइब नहीं किया, फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पे आप आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Till then, thank you so much for watching my videos.